नमस्कार दोस्तो आप सभी का हूम रेसेपी चानल में स्वागत है आज मैं आपको मुंगदाल से एक बढ़िया मुलायम नस्ता बना के दिखाने वाला हूँ जिसे की देखते ही आप बना कर खाएंगे इतना टेस्टी लगता है ये तो फिर चले दोस्तो बनाना शुरूप कर तो इसे हम दो घंटे बिगो कर लेंगे तो इस बीच के समय में हम इसके लिए तड़का बना लेते हैं तो उसके लिए मैंने तड़का प्यान में एक बड़ा चमच तेल डाला है और तेल गरम हुने के बाद आदा चमच राई डालेंगे यहाँ पर तेल जादा गरम हुआ है तो ग्यास को बंद करके आदा चमच जीरा डालेंगे जैसे ही जीरा चटक जाए चौप किया हुआ थोड़ा कड़ी पता डालके बारी कटी हुई दो हरी मिर्ची डालेंगे और कुछ सेकन तक इसमें चमच चलाईंगे यह देखिए हमारा तड़का बनके तयार है तो इसे साइड में करके उदर चेक करते है की डाल भीग चुकी है की नहीं यह देखिए दो गंटे में हमारी डाल थोड़ी सी भीग चुकी है अभी इसमें से पानी निकालके मूंग डाल को मिक्सी के जार में डालेंगे अब इसके साथ में आदा कप मोटी सुजी डलते है अभी डलते है एक अंडा आप अगर विजिटेरन है तो अंडा स्कीप कर सकते हो या फिर अंडा खाने के शोकिन है तो एक से दो अंडा डाल सकते हो अभी लगबग आदा कप पानी डालेंगे इसे हमें अच्छी तरह पीस कर इसका स्मूथ बैटर बना लेना है ये देखो ऐसे पीस लेने के बाद इसे एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसपर करेंगे आप देख सकते हो कि हमारा बैटर एकदम स्मूथ बना है अब इसमें डलते है जो हमने तड़का बनाया था उसे अब इस्वादा नुसार नमक डालके आदा चमच रेट चिली फ्लेक्स डालेंगे आदा चमच काली मिर्च पाउडर डालते है और थोड़ा हरा धनिया डालके इसे अच्छी तरों मिला लेंगे ताकि इसमें डाले हुए सारी चीज़े अच्छे से मिक्स हो जाए अब लास्ट में जो डालना है वो एक चमच बेकिंग पाउडर अगर आपके पास बेकिंग पाउडर ना हो तो आप बेकिंग सोड़ा या इनो पाउडर डाल सकते हो हमारा बेटर एकदम परफेक्ट बनके तयार है अभी क्या करेंगे तीन से चार चमच बेटर को बॉल में डाल देंगे यहाँ पर मैंने बॉल को अंदर से तेल लगा के रखा था हमें बॉल को 80% ही बरना है अभी इन सभी के उपर थोड़ा सफे तिल डालेंगे अब रेड चिली फ्लेक्स डालते है इसके बड़ डालेंगे कलोंजी अभी एक एक बॉल को उठा के स्टेनर में रखेंगे क्यूंकि हमें इसे स्टीम जो देना है अब चलते हैं दोस्तों किचन के ओर इदर मैंने स्टीम देने के लिए पानी को गरम होने के लिए पहले से ही ग्यास पर रखा था अभी इसे डख कर लगबग 7-8 मिनिट तक स्टीम देंगे 8 मिनिट के बाद आप देख सकते हो कि ये बड़िया फुल चुके है ये देखो स्टीक पे गीला बैटर बिल्कुल भी नहीं चिपका यानि कि ये अंदर से भी आच्छी तरव पक चुके है तो इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद मैं आपको एक निकल के दिखाता हूँ इसे बना के आप आपकी मनपसंद चटनी के साथ या बिना किसी चटनी के भी खाएंगे तो ये टेस्टी ही लगेंगे ये देखिए ये बहुत ही आसानी से निकलता है तो आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करे और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले